दोस्तो इस कताब दा जो दुचा चेप्टर है ओ है हलाता उपर विचार दा प्रबाव जो साड़ी हलात है जो साड़ी प्रस्थिती है ओ साड़ी विचार दवरा बंदी है मनुखी मन एक बगीचे दे समान है जेड़ा सोच समझ के पूरी बुद्धी देनाल बीजिया जा सकता है ते जां उस विच अपने आप जो मरजी उगन वास्ते सड़या जा सकता है पामे त्यान दो ते पामे ना दो ज़रूर है के मन रुपी बगीचे विचे कोज ना कोज ज नहीं भी जांगे ता बेवर्ते नदीन उग पैनगे एन दीन सड़े मन दी उपजी नुखा जांगे दोस्तों जिवे के खेता देविच फसल देविच उगे नदीन फसल दी ताकत नू फसल नू पाईया जानवालियां खादा नूखा जंदे है उस तरह सड़े मन विच अ उसेुरान लोग मनुरूपी क्यारी विच हर तरह दे गलत अपुत्र विचार नदीना वांग कड के सोट डेन गे ते सही वर्तों जोग शोद विचारान दे फूल प्रापत कर सकते हैं। इस तरह करके मनुक जल्दी या देरनाल समझ लेंदा है कि ओ मन रूपी क्यारी दा मस्तरगार्ड है पाव खोद मालक है अपनी जिन्दगी दा खोजी है ओ अपनी जिन्दगी दा नर्देशक है ओ एवी जान लेंदा है कि किसे विचार शक्ति उस दा चितर प्रस्थितियां ते उस दी किस्मत बनाओ दी है मनुक दी जिन्दगी दे बाहरी हलात उस दे अंदर ले हलाता ना जुडे हन हर मनुक उत्थे है जिते विचार उसनों राख दे हन उस दी जिन्दगी दी बनतर विच मौके ना दी कोई चीज नी बाये चांस कोजवी नी बन दा सगों उस न दिजम्दा पर नाम है जिते कोजवी गलत नहीं है ओ उन्ना ले ते उन्ना ही सही है ते पूरी तरह संतुस्थ हन जो बिलकुल संतुस्थ नहीं हन हलात साड़े विचाराँ चो उपच दी है जदो कोई हलात मनुख नू पाठ सका देन्दा है ता उस दी जगा नवा हलात ले लेंदा है जिदों तक मनुख अपने आपनों बारी हलाता दवारा बनाया समझदा है वो पठकदा रेंदा है पर जियो ही वो ये महसूस कर लेंदा है कि वो सिर्जनात्मक शक्ति खुद है पाव वो हलाता नो बनाणवला खुद है वो खुद हुकम दे के मिटी ते बीज विच्चों हल खुद उत्पन करदा है जिवे वो अपना मलक खुद बन जन्दा है कोई वी मनुख जिसने आतम शुदी नो स्वैम दे कंट्रोल दा अब्यास कीता ओ जान्दा है कि प्रस्थितियां विचार तो उत्पन हुन दिया है उसने गौर कीता हुन्दा है कि मनो दशा बदानाल प और बीज रूपी विचार जिसनुद बीजया जन्दा है जदो ओफली पूत हुन्दा है पहाव उसनुद फॉल लग दे हन ता चंग विचार चंग फॉल दिन दे हन अते बुरे विचार बुरे वाल दिन दे हन हलातां मानदा बहरी संसार विचारां दे अंदर ले संसार चों उपजदा है अपनी खुद दी लगाई फसल कटन वालिदे रूपे च मनुख दुख ते सुख दुआ तो सिकदा है अमल अते निया मनुख जेल जां पखारियां दे विचकार किस्मत जाहलातां कारण नहीं सगों अपने दुष्ट विचारां दे कारण पहुंच जानदा है ना ही चंगा आदमी दिल विच लंबे समय तक पोश्यत हुन देहन अमल तो बिना मनुख जेल जां पखारियां दे विचकार किस्मत जाहलातां दे कारण नहीं सगों अपने दुष्ट विचारां दे कारण पहुंच दा है ना ही चंगा आदमी दिल विच लंबे समय तो पोश्यत हुन देहन जनम दे समय ही आतमा आप ओंदी है तरती दी इस जात्रादरान हर कदम ते प्रस्थितियां दे उनना संजोगानों अकरशित करदी है जो खुद उस दी अपनी प्वितरता जां पाप शक्ती जां कमजोरी जां प्रती बेंबनों उजगर करदी है संत मसकीन जी कहा करदे संद के प्रेत आतमा ते दैवी आतमा नो जनम देन लिए लंबा समय इंतजार करना पेंदा है ते देव ते देवी विचारां वाले बंदे नू देवी गुनावाली मादी को खचाई दी है तो इसे तरह ही एस सड़ी आत्मा में सड़ी सरीर दी शुत्ता वे के उस विच प्रवेश कर दी है उन्हादा सनक प्राम इशावा हर कदम ते निश्फल हो जान दिया हन प्रंतु उन्हादे आंत्र के विचार अकार देनवाली देवी शक्ती साड़ी अंदर है इही साड़ी सचाई है मनुख ने खुदनों ही कैदी बनाया है मनुख अपने हलात सदारनली चिंतत है पर अपने आपनों नहीं सदार दा मनुख जिड़ा अपने में तुरे ते तो पास से हो जन दा है ओ कदेवी ओ कदेवी सफल नहीं होंदा ते ओ मनुख जिड़ा में तुरे नाल जुड़िया रिंदा है पाव विचार शक्ती नाल जुड़िया हुंदा है ओ कदे भी फेल नहीं हुंदा मनुख जो दौलत का मौदा है चौदा है ओ कुज करबानिया दे के ही अजेहा कर सकता है मनुक जो गरीब है अपने हालतस दार ने चूंदा है पर काम तो बच्चदा है अपने मालक नो तो ख़दिन दा है ते उस दी दिहारी काट होन्दा बहाणा लग़न्दा है उ कदीवी अमीर नहीं हो सकता क्योंके अनमनुखा तो खेवला विचार दिल विच राकड़ा है ते साथे दिल विच जेहो जे विचार हूंदे हन असी ओहो जेय बंजन दे हन चंगे आई कदेवी बराई पैदानी कर सकती तुसी ओही हो جो तुसी सोच दे हो चंगे विचार चंगे आई ते बुरे बुरेया ही पैदा करदे हन दुख साड़े बुरा विचारा कारण होंदा है विचार तरी तहड़े हला तन्दा नर्मान करदे हन विचार पामे चंगे हों जा बुरे नतीजा जरूर तेंदे हन